इस वक्त मैं मौझूद हूँ RGD कारियाले के सामने आप देख सकते हैं मेरे पीछे यह RGD का कारियाले है और यह राज कारियाले है सबसे बड़ी बात है कि आपको कारियाले के अगल बगल यानि कारियाले के सामने जो दिवार है उसकी तस्वीर हम आपको दिखाना चाहते है चारो तरफ केवल और केवल नितीश कुमार की तस्वीर लगी है कहीं से भी यह नहीं दिखाई देता है कि यह आरजेडी का ओफिस है चारो तरफ आरजेडी के ओफिस के बिल्कुल सामने चारो तरफ केवल और केवल मुखवंतरी नितीश कुमार की तस्वीर है चारो तरफ ब बिहार सिकारी है सरकार बाएं तरफ नितीज कुमार की एक बड़ी सी तस्मीर है और दाहिने तरफ आप देख सकते हैं उप मुख मंत्री सुसिल कुमार मोदी की तस्मीर है और नीचे जो तीर है यानि जद्यू का जो सिंबल है उस तीर से आप देख सकते हैं बिहार का जो है उसमें लहू लुहान लिखा हुआ और उसके नीचे लिखा हुआ है ब्रस्टाचार घोटाले जरजर कानून बेवस्था बेडोजगारी ठप बिहार और सिच्छा यानि इस नितिश कुमार के सासनकाल के 15 सालों का चित्रन किया गया है इस पूरे तस्वीर में कि नितिश लहु लुखान हो गया आप लोगों ने तो मुखमत्री नितिश कुमार को सिकारी बना दिया इसलिए बना दिया हम लोगोंने कि देख लेजे इसमें लिखा हुआ है सारे चीजों का संकेत है संदेश है कि क्या भरष्टा 4-4-4-4 गोटाले नहीं हुए बिहार में क्या नाले के पानी में राजधानी नहीं डूबा क्या चमकी बुखार में हजारों बच्चे की मौत नहीं हुई, क्या मुझपर पुर्बाली का ग्रियकांड में बच्चियों की असमत नहीं लूटी गई, उनकी आत्मा करा रही होगी, क्या विसेस राज के दरजे पर हाई तौबा नहीं मचाया गया था, आज क्यों चूप है क्या विसेस पैकेज की बोली नहीं लगाई थी बिहार की, उसका क्या हुआ, चौपर घोटाला क्या नहीं हुआ, क्या रोजगार स्रिजन हुए, ये सारी चीजों पर तो जवाब देना पड़ेगा, तो लहू लुहन तो बिहार को कर दिया है, तो बिहार की जनता कह रही है अएसा तीर, इनका जो तीर था, जे डियू का, जूका रही है, अएसा तीर चला मेरे दिल पर, जिसकी मार सही न जाए, अब जनता को इनका जो तीर चला करके, इनोंने चोर दर्वाजे से सरकार में तो बीजेपी को ला दिया, सिकारी बन करके, لेकिन क्या फायदा दिया, को लहू लुहान किया इसी के लिए यह संदेश है इस पोस्टर के माध्यम से जिस दिन चुनाव परिनाम बिहार विधान सवाद 2020 के चुनाव परिनाम आएंगे उस दिन साम में इसी पार्टी ऑफिस में राष्ट्री जनतादल के इसी जगह पर पोस्टर लगेगा दो हजार बिस जे डी यू फिनिस इसी पोस्टर से अंत हो जाएगा